सभी को नमस्कार। कैसी है आप? अच्छी है ना? आज हम यहाँ पर ब्लाउज पीस से शुभ लाभ का वॉल हैंगिंग बनाएंगे सिंपल तरीके से। यहाँ पे मैंने ये कुछ पर्ल और गोल्डन बीड्स लिए हैं, ये हाफ पर्ल्स है और ये इस तरह का लेस लिया है। ये इस तरह का ब्लाउज पीस लिया है मैंने। आप कोई भी कलर का कैसा भी ले सकते हैं। और ये इस तरह के पॉम पॉम है। ये शुभ लाभ के स्टिकर्स है, कार्डबोर्ड और ये ग्लू और सीजर है। यहाँ पे मैंने 6.5 सेंटीमीटर का स्क्वायर कट कर लिया है। इस तरह से दो पीस लेने हैं और इससे बड़ी साइज़ का ये कपड़ा कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और इसके बॉर्डर में ये देखिए यहाँ पे हमें ग्लू लगा लेना है। यहाँ पे बॉर्डर में लगा लेंगे और इसको स्टिक करेंगे इस तरह से। ये देखिए हमें ये जो कपड़ा कट करना है, ये जो हमने स्क्वायर लिया है कार्डबोर्ड का, इससे बड़ी साइज़ का कपड़ा लेना है। यहाँ पे हमें इस तरह से स्टिक करके लेना है। देखिए ऐसे यहाँ पे ये रबर बेस्ड ग्लू लिया है मैंने, तो ये जल्दी से स्टिक हो जाता है। इस तरह से हमें ये चारों साइड को स्टिक कर लेना है। ये देखिए ऐसे बन जाएगा ये, इस तरह से ऐसे बनेगा। अभी यहाँ पे हमें ये देखिए ये लेस लेना है और इसको पीछे की साइड में स्टिक करना है। ये देखिए इस तरह से ये जो इसके बीड्स है ये आगे की तरफ आ जाए, इस तरह ये लेस को यहाँ स्टिक करना है। ये देखिए चारों कॉर्नर में ये लेस को स्टिक करेंगे।
इस तरह आप ये वाइट ग्लू से भी स्टिक कर सकते हैं, उससे स्टिक होने में थोड़ी देर लगेगी, मगर ये उससे भी स्टिक हो सकता है। अगर आपके यहाँ पर ये ग्लू अवेलेबल नहीं है, आप वाइट ग्लू से भी स्टिक कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे कट करेंगे, इस तरह ये ऐसे बन जाएगा। इस तरह से। अभी यहाँ पे हमें ये जो हमने वाइट हाफ पर्ल लिए है इसको वाइट ग्लू के साथ यहाँ पे स्टिक करना है। यहाँ पे ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हमें ये हाफ पर्ल को स्टिक करते जाना है। इस तरह से चारों कॉर्नर में हमें ये हाफ पर्ल लगा लेने हैं। ये देखिए इस तरह स्टिक करते जाएंगे, ऐसे बन जाएगा। यहाँ पे हमें इस तरह से एक एक पर्ल लगा लेना है। हाफ पर्ल चारों बॉर्डर में लगा लेंगे इस तरह। इस तरह से बन जाएगा। यहाँ पे हमें सुई धागे में ये मैंने वुलन थ्रेड लिया है, आप कोई भी धागा ले सकते हैं। और इसको यहाँ पे कट करेंगे। यहाँ पे ये एक पॉम पॉम लगाएंगे। ये मैंने पिंक कलर का लिया है, कपड़े को जो मैच है आप कोई भी ले सकते हैं। और ये वाइट पर्ल और ये गोल्डन पर्ल इस तरह लगा लेंगे। देखिए इस तरह से बन जाएगा। इस तरह के हमें दो बना लेने हैं। ये देखिए इस तरह। अभी इसको हमें पीछे के साइड में स्टिक करना है। ये सूखने के बाद यहाँ पे इसको स्टिक करेंगे। देखिए यहाँ पे एक ग्लू लगा लेंगे और ये नीचे की साइड में इसको स्टिक करेंगे इस तरह से। यहाँ ऊपर में हमें धागा स्टिक करना है इस तरह से हैंगिंग के लिए। आप इसको हैंग नहीं करना चाहते तो आप इसके पीछे में डबल साइडेड टेप लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे छोटी साइज़ का किसी भी वेस्ट पेपर का स्क्वायर कट करके लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से ऐसे बनेगा ये। इस तरह के हमें दो पीस बना लेने हैं। देखिए इस तरह से। अभी यहाँ पे ये शुभ लाभ के स्टिकर से इसको स्टिक करेंगे इस तरह। ये देखिए ये
हमारा दिवाली decorartion के लिए शुभ लाभ बन गया है। बिल्कुल आसान तरीके से और कम सामान में खूबसूरत सा दिवाली decorartion कैसे लग रहा है आपको?